So in here you can see rupee, rupees and paisa. How many 50 will make 1 rupee? तो कितने 50 पैसे मिलके 1 रुपीज बनाते हैं? 50 plus 50 equal to 100 ना, 100 पैसे का एक रुपये होता है। सो टू फिफ्टी पैसा will make 1 rupee. Okay, इस क्वेश्चन का आंसर है। Is 50 paisa half of 1 rupee? Yes. How, how many 25 paisa will make 1 rupee? तो 25, 25 के कितने पैसे मिलके 1 रुपी बनाएंगे? 1 रुपी इज इक्वल टू 100 पैसा होता है, 100 पैसा होता है। ओके, सो 25, 25 को अगर हम प्लस करते हैं तो 425 paisa will make 1 rupees. Okay, answer is 425 paisa will make 1 rupees. Okay, next पे आते हैं। 25 paisa is dash part of 1 rupee. So 425 पैसा मिलके 1 रुपी बनाते हैं ना, तो जो 25, 25 पैसा है वो 1 रुपीज का कितना पार्ट है? 1/4 पार्ट। ओके, हाँ, 20 पैसा इज, सो 20 पैसा अगर हम प्लस करेंगे 100 पैसा बनने में कितना टाइम लगेगा? 25 ज़ा 100 होता है ना, सो 1/5 part of the 1 rupee. So 20 पैसा को अगर हम 5 टाइम काउंट करेंगे तब 100 पैसे बनेंगे। सो 20 paisa is 1/5 part of the 1 rupee. How many time 10 paisa will make 1 rupee? तो कितने 10 पैसे मिलके वन, वन रुपीज बनाएंगे? सो 10 टेन ज़ा 100 होता है। सो 10 पैसा इज, सो टेन, 10 पैसा के 10, uh, कॉइन्स ही मिलके 1 रुपीज बनाएंगे। सो 10 paisa is 1/10 part of the 1 rupees. So जो 10 पैसा है वो 1 रुपीज का कितना पार्ट है? 1/10 part. Okay. An old woman's will. Once there lived an old woman. She lived with her 3 daughters. She was quite rich and had 19 camels. One day she fell ill. The daughters called the doctor. The doctor tries his best but could not save the woman. After her death, the daughters read what she had written in her will. तो एक, एक लेडीज, एक वुमेन थी, वो अपने 3, अ, बेटियों के साथ रहती थी। ओके, सो वो बहुत अमीर थी, उसके पास 19, अ, कैमल थी, मतलब ऊँट थी। ओके, एक दिन वो त-, उसकी तबीयत ख़राब हो गई, उसकी डॉक-, उसकी जो बेटियां थी उन्होंने डॉक्टर्स को बुलाया, डॉक्टर ने पूरी उसकी दवाई की लेकिन वो उसको बचा नहीं पाया। सो, उसके मरने के बाद डॉटर, डॉटर्स जो थी उसकी, उन्होंने उसकी विल पढ़ी, जो वसीयत होती है ना वो पढ़ी। उसमें लिखा था my eldest, eldest daughter will get 1/2 of my camels, my second daughter will get 1/4 my camels, my third daughter will get 1/5 of my camels. तो उसने लिखा था कि जो मेरी सबसे, अ, बड़ी डॉ-, डॉटर है वो कितना वन अपॉइंट टू कैमल ले लेगी, तो हाफ कितना होगा 19 का, तो ये तो हो ही नहीं पाएगा, 19 का हाफ तो नहीं पॉसिबल। और सेकेंड डॉटर को वन अपॉन फोर्थ मेरी कैमल्स मिलेंगी, मतलब ऊँट मिलेंगी, और थर्ड डॉटर के लिए वन अपॉन फाइव कैमल उसने किया। So the daughter were really puzzled, how can I get one upon two of the 19 camel. तो जो डॉटर्स थी उन्होंने जब ये विल पढ़ी तो वो परेशान हो गई कि हम 19 कैमल्स का आधा कैसे करेंगे, वन अपॉन टू कैसे करेंगे। Ask the eldest doctor daughter, half of 19 is 9 and a half, but we can't cut the camel. So जो हाफ होगा 19 का हाफ कितना होगा, टेन होगा, कितना होगा, 9 होगा, एक तो 9 हो गया, इसके बाद भी एक कैमल एक्स्ट्रा होगी, लेकिन हमें उसमें से भी हिस्सा चाहिए, तो क्या हम कैमल को काटेंगे? नहीं। The second doctor, daughter said that is right, but what will we do, ask the third daughter. तो कहती है कि हाँ तुम सही कह रही हो, मगर हम कर भी क्या सकते हैं। Just then saw their aunt coming, the daughter told her their problem. तो उनकी आंटी आई, उन्होंने, uh, जो डॉटर्स थी उन्होंने अपनी प्रॉब्लम उनसे शेयर की, उनको बताई। Show me the will, I have an idea, you take my camel, so you have 20 camels, now you can divide them as your mother wanted, the aunt said. तो uh, जो उनकी आंटी आई उन्होंने बोला कि मेरे पास एक आइडिया है, तुम मुझे अपनी विल दिखाओ और मैं क्या करूँगी, मेरी भी एक कैमल है, तुम एक कैमल उसमें ऐड कर लो और अब तुम डिवाइड कर सकती हो, जैसे तुम्हारी मम्मी की विश थी वैसे आप इसको डिवाइड कर सकते हो। So you want half of the camel, don't you, take ten, ten camels, she said to the eldest daughter. तो उसने बोला कि तुमको हाफ कैमल चाहिए, कोई बात नहीं, 20 में से हाफ ले लो, मतलब तुम 10 कैमल्स ले लो। Take your share, the aunt told the second daughter. She took one fourth of the camel and got one upon fourth camel. तो कितनी हो जाएंगी वन अपॉन फोर्थ की, हम इसको निकाल लेते हैं। So 20 multiplied by one upon four, four five ज़ा twenty. So she get, second daughter get 5 camels from this. Okay, so सबसे बड़ी को 10 कैमल्स मिल गई, दूसरी वाली डॉटर को 5 कैमल्स मिल गई, अब नाउ तीसरी वाली का है, है ना। So you can take off 1/5 of the camels, the aunt told the third daughter. She got, तो थर्ड डॉटर के लिए कितना था, वन अपॉन फाइव था। So 20 multiplied by one upon five, so five four ज़ा ट्वेंटी। सो फोर, जो सबसे छोटी बेटी थी उसको कितने मिल गए, 4 कैमल्स मिल गए। The daughter were very happy and counted their camels. तो सबसे बड़ी वाली बेटी को तो 10 कैमल्स मिल गए थे और दूसरी वाली बेटी को 5 कैमल्स और सबसे छोटी वाली बेटी को कितने, 4 कैमल्स मिल गए। तो टोटल 19 ही हो गए और इसके बाद एक कैमल्स बच भी गई। So the one remaining is mine, said the aunt and took her camel away. तो जो, अ, आंटी ने बोला जो एक कैमल बच रही है वो मेरी है और वो अपनी कैमल को वापस ले गई। सो इस तरीके से ये इजीली, अ, वो हो गया, डिवाइड हो गया। How this happens discuss. तो अब ये सब कैसे हो पाया अब आप ही बताएंगे। ओके, ये सब तो उसके पार्ट का कमाल है।
ओके, तो ये आप कर लेंगे इस तरीके से। Arun's time table. So use different colour to show playing one eight of a day. तो इस तरीके से आप इनको, ये आपको कर लेना है, ये आपका होमवर्क है, ये आप खुद से करके ले आएँगे। Okay, so do it as the same.